कांग्रेस अपने स्थापना दिवस पर देश भर में फ्लैग मार्च निकाल रही है। इस मार्च को संविधान बचाओ भारत बचाओ के नारे के साथ निकाला जा रहा है।
कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी दिल्ली में कांग्रेस मुख्यालय में ध्वजारोहण किया। कांग्रेस के स्थापना दिवस की वर्षगांठ पर दिल्ली और राज्यों में पार्टी के दफ्तरों में ध्वजारोहण की परंपरा है।
इस साल कांग्रेस एक सौ पैंतीसवां स्थापना दिवस मना रही है। संबंधित राज्यों की राजधानियों में प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्षों की अगुवाई में मार्च निकालने का भी कार्यक्रम रखा गया है।
संविधान बचाओ भारत बचाओ के नारे के साथ इस मौके पर इस दौरान कई कांग्रेस के नेता भी मौजूद रहे। वहीं आपको बता दें कि जो जनसभाएं होने वाली है, भारत के संविधान की प्रस्तावना संबंधित राज्य की भाषा में भी पढ़ाई जाएगी।
कांग्रेस ने स्थापना दिवस पर विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन किया है, जिसके चलते कांग्रेस की अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी ने झंडारोहण किया। इसके बाद प्रियंका गांधी ने लखनऊ में एक कार्यक्रम में शिरकत की।
इस दौरान प्रियंका गांधी ने बी जे पी पर हमला करते हुए कहा कि जो देश भर में एन आर सी की चर्चा फैलाते हैं, आज कहते हैं कि चर्च ही नहीं थी। ये देश आपको पहचान रहा है, आपकी कायरता को पहचान रहा है और आपके झूठों से भी उब चुका है। प्रियंका गांधी ने कहा कि राज्य में विपक्षी दल बहुत कुछ नहीं बोल रहे हैं, लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि हम डरने वाले नहीं हैं। अगर हम अकेले चलना चाहते तो आवाज उठाते रहेंगे। हम अगले विधानसभा चुनाव में जाने के लिए पूरी तरीके से तैयार हैं। वहीं असदुद्दीन ओवैसी ने ये दावा भी किया कि एन पी आर और एन आर सी एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। ओवैसी के इस दावे से एक दिन पहले ही केंद्रीय मंत्री जी किशन रेड्डी ने ये साफ किया था कि एन पी आर और एन आर सी दोनों में कोई संबंध नहीं। ओवैसी ने दावा किया है कि गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि एन पी आर और एन आर सी के बीच कोई अंतर नहीं है। मैं आपको बता रहा हूं कि एन पी आर और एन आर सी एक ही सिक्के के दो पहलू हैं और इन दोनों के नियम भी समान हैं।
ओवैसी ने कहा, ये नियम नागरिकता कानून उन्नीस सौ पचपन के मुताबिक बनाए गए हैं, जिसमें एन पी आर और एन आर सी का जिक्र है। अगर देश में एन पी आर होगा तो एन आर सी भी होगा।
नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ प्रदर्शन के दौरान उत्तर प्रदेश में हिंसा भी देखी गई। उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ में मुस्लिम विश्वविद्यालय में ये हिंसा हुई है, जिसको लेकर अब योगी सरकार ने ए एम यू के दस हजार अज्ञात छात्रों के खिलाफ मामला दर्ज किया है।
अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय में पंद्रह दिसंबर को नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ हिंसात्मक विरोध प्रदर्शन देखने को मिला था।
नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ उत्तर प्रदेश के कई शहरों में हिंसक घटनाएं पहले भी हो चुकी है और यू पी पुलिस इस पर कार्रवाई भी कर रही है।
उत्तर प्रदेश के मेरठ में बीते दिनों नागरिकता संशोधन कानून के विरोध में हिंसा भड़काने के बाद अब कई वीडियो viral हो रहे हैं।
एक viral वीडियो में मेरठ के ए सी पी सिटी अखिलेश नारायण उपद्रवियों को खदेड़ते हुए उन्हें पाकिस्तान जाने के लिए कह रहे हैं। ए सी पी सिटी ने साथ एस डी एम सिटी पे भी यहां मौजूद रहे।
कांग्रेस के स्थापना दिवस पर हरियाणा के गृह मंत्री अनिल विज ने निशाना साधा। अनिल विज ने कांग्रेस को ट्वीट करते हुए ए ओ ह्यूम की तस्वीर को भेंट किया।
अनिल विज ने कहा कि कांग्रेस नेताओं ने ए ओ ह्यूम के जन्म दिवस या फिर मृत्यु दिवस को कभी नहीं मनाया।
हरियाणा के गृह मंत्री ने एक तस्वीर शेयर करते हुए लिखा कि इस तस्वीर को देखकर शायद कांग्रेस को याद आ जाए कि वो जिस पार्टी के नेता हैं उसका संस्थापक एक अंग्रेज था।
ओ पी चौटाला और अजय चौटाला को चौदह दिन की फरलो मिली है, जिसकी परमिशन तिहाड़ जेल अथॉरिटी ने दी है। दरअसल ओ पी चौटाला और अजय चौटाला जे बी टी मामले में अभी भी सजा याफ्ता है।
इनेलो नेता अभय चौटाला ने चंडीगढ़ में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए सबको नए साल की शुभकामनाएं दी। इस दौरान अभय चौटाला नशा, धान घोटाले के मुद्दे और परिवहन विभाग में घोटाले पर भी बोले।
इनेलो नेता अभय चौटाला ने कहा कि नशे का मुद्दा अकेले सिरसा जिले में चिंता का विषय नहीं, बल्कि इसे प्रदेश का कोई भी गांव या कोई भी शहर या कस्बा नहीं बचा है।
इस दौरान उन्होंने गृह मंत्री अनिल विज का नाम लेते हुए कहा कि मैंने नशे को लेकर अनिल विज को चिट्ठी लिखी थी, इसके बावजूद अभी तक नशे के मामले में कोई कार्रवाई नहीं की गई।
धान घोटाले का मुद्दा एक बार फिर उठाते हुए अभय चौटाला ने कहा, मैंने धान घोटाले का मुद्दा उठाया था। तीन सौ रुपए प्रति क्विंटल के नाम पर लूट की गई है। नमी धान में नहीं, सरकार और मंत्रियों में आ गई है।
विपक्ष के तीखे हमलों के बाद सत्ता पक्ष के सांसद एन पी आर के पक्ष में उतरे हैं। भिवानी महेंद्रगढ़ सांसद धर्मवीर सिंह ने कहा कि इस बार जनगणना थोड़ी आधुनिकता के साथ होगी, इसके अलावा एन पी आर में कुछ नया नहीं है।
उन्होंने कहा कि एन पी आर के आधार पर ही अगले दस सालों तक लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा, लेकिन योजनाएं भी बनेंगी और बजट भी तय होगा। विपक्ष चुनावों की जीत हार को छोड़कर फिलहाल देश को शांति से चलने दे।
हरियाणा प्रदेश कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष अशोक तंवर कबीरदास आश्रम पहुंचे, जहां उन्होंने आश्रम के महंत राजेंद्र नाथ से मुलाकात की और स्मृति चिन्ह देकर उन्हें सम्मानित किया गया।
इस मौके पर अशोक तंवर ने सरकार पर निशाना साधा और देश में हो रही हिंसा पर भी बात की। उन्होंने कहा कि कुछ ताकतें देश को कमजोर करने की कोशिश कर रही हैं, उनसे मिलकर ही लड़ाई लड़ी जा सकती है।
इस मौके पर उन्होंने सत्संग और भंडारे में शामिल होकर लोगों को संतों की तरफ से दिखाए गए मार्ग पर चलने का आह्वान किया। उन्होंने कहा कि संत हमेशा समाज के उत्थान के लिए काम करते रहे हैं और उनके दिखाए गए मार्ग पर चलने से ही मानवता का भला हो सकता है।
फरीदाबाद के सीकरी गांव के डिपो होल्डर पर राशन कार्ड धारक के साथ और उपभोक्ताओं ने मनमानी का आरोप लगाते हुए जमकर प्रदर्शन किया। महिलाओं ने डिपो होल्डर पर मनमानी कर पिछले कई महीनों से सरकारी राशन न देने का आरोप लगाया है।
महिलाओं ने बताया कि राशन लेने आने पर वो राशन ना आने की बात कहकर उन्हें टाल देता था। ऐसा उनके साथ पहली बार नहीं बल्कि कई बार हो चुका है।
पानीपत की हरी महिला विकास समिति से दो नाबालिग लड़कियां दरवाजा तोड़कर भाग गई हैं।
वहीं आश्रम के संचालक ने सुबह दरवाजा टूटा देखा तो पता चला कि आश्रम से दो लड़कियां गायब हैं। सूचना मिलने पर मौके पर पहुंची पुलिस मामले की तफ्तीश में जुट गई।
चरखी दादरी में आर टी ए टीम ने ओवरलोड वाहनों पर शिकंजा कसना शुरू कर दिया है। आर टी ए और ए डी सी सुबीता ढाका ने पुलिस के साथ कार्रवाई करते हुए कई वाहनों के चालान किए।
वहीं ओवरलोड वाहनों के चालान की सूचना मिलते ही वाहन चालकों में हड़कंप मच गया। कई वाहन चालकों ने मौके पर वाहन छोड़कर भाग निकलना उचित समझा। हालांकि टीम ने कई वाहनों के चालान काटते हुए करीब एक लाख का जुर्माना भी लगाया है।
कुरुक्षेत्र में कड़ाके की ठंड के बीच जी टी रोड पर पुलिस ने चेकिंग अभियान चलाया। पुलिस ने ओवरस्पीड और ट्रैफिक नियमों के उल्लंघन करने वाले वाहन चालकों के खिलाफ कार्रवाई की।
ट्रैफिक पुलिस अधिकारी जगदीश चंद ने कहा कि गाड़ी चलाते समय पूरी सतर्कता बरतनी चाहिए ताकि किसी तरह का कोई घटना ना हो सके। उन्होंने कहा कि भविष्य में भी ये अभियान जारी रखा जाएगा।
पानीपत में बैंककर्मी की हत्या कर शव को जलाने के मामले में अब पुलिस ने चार आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया। महज इक्यानवे हजार रुपयों की लालच में आरोपियों ने युवक की हत्या कर उसके शव को जला दिया था।
वहीं इस मामले में डी एस पी सतीश कुमार ने कहा कि इस मामले में बाकी फरार आरोपियों को जल्द ही गिरफ्तार कर लिया जाएगा।
चीका में राजस्थान के व्यवसायी की गाड़ी रोककर व्यापारी का अपहरण करने के मामले में पुलिस ने कार्रवाई करते हुए सी सी टी वी की फुटेज द्वारा एक आरोपी की पहचान कर उसे ढूंढने की तैयारी शुरू कर दी है।
पुलिस अधीक्षक वीरेंद्र विज ने आरोपी की फोटो जारी करते हुए जनता से पुलिस को सूचना देने की अपील की। सूचना देने वाले सहयोगी को उचित इनाम देकर सम्मानित करने के अलावा उसका नाम पता गुप्त रखने की भी बात कही गई है।
गुरुग्राम पुलिस ने बसई रोड पर गोयल फैमिली स्टोर में फायरिंग करने वाले पांच आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने आरोपियों के पास से पिस्टल और जिंदा कारतूस भी बरामद किए।
दरअसल ये आरोपी चौबीस दिसंबर को गोयल फैमिली स्टोर में लूट करने पहुंचे थे। इसके बाद से ही पुलिस इन आरोपियों की तलाश कर रही थी।
रेवाड़ी में ज्वेलनल नहर में डूबने से एक बुजुर्ग की मौत हो गई। सूचना मिलने के बाद मौके पर पुलिस पहुंची और गोताखोरों की मदद से बुजुर्ग के शव को बाहर निकाला गया।
बताया जा रहा है कि नहर में हाथ पैर धोते समय पैर फिसलकर बुजुर्ग नहर में जा गिरा, जिसके बाद उसकी मौत हो गई। फिलहाल शव को पोस्टमार्टम करवाकर परिजनों को सौंप दिया गया है।
अंबाला शहर के गौशाला ट्रस्ट सोसाइटी में ठंड से छह गायों की मौत हो गई है, जिसमें से तीन से चार गायों की हालत अब भी खराब है, जिनकी मौत कभी भी हो सकती है।
गायों की मौत के बाद भी ट्रस्ट के लोग गंभीर दिखाई नहीं दे रहे। तीन से चार गायें तड़पती हुई नजर आ रही हैं, जिनकी मौत किसी भी समय हो सकती है।
ट्रस्ट के मैनेजर का कहना है कि छह गायों की मौत हुई है, वो भी ठंड की वजह से। गायों को अच्छे से देखभाल करते हैं, जिन गायों की तबीयत खराब है उनका इलाज करवा दिया गया है।
राजधानी दिल्ली में सर्दी ने सभी रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। मौसम विभाग के मुताबिक दिल्ली के सफदरजंग इलाके में सुबह पारा दो दशमलव चार डिग्री तक लुढ़क गया।
वहीं दिल्ली में शुक्रवार को न्यूनतम तापमान तीन दशमलव छह डिग्री रिकॉर्ड किया गया। मौसम विभाग के मुताबिक दिल्ली में एक सौ बीस साल बाद ये सबसे ठंडा दिसंबर है। इससे पहले इतना ठंडा दिसंबर का महीना साल उन्नीस सौ एक में था।
मौसम विभाग की माने तो दिल्ली पर सर्दी का सितम अभी कुछ और दिन जारी रहने वाला है।